देखिए घड़ी के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। घड़ी का फर्स्ट पार्ट मैंने करवा दिया है, अब उसी पार्ट को जो फर्स्ट पार्ट हमने किया है, अपन ने डिस्कस किया है, उसी को कनेक्ट करते हुए नेक्स्ट पार्ट देखिएगा घड़ी का किस प्रकार से काम में लिया जाता है। घड़ी देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, घड़ी अपना क्लॉक। अब इसके अंदर अपन देखते हैं कि पहले जो पिछला क्वेश्चन में बैक, एक क्वेश्चन बैक से स्टार्ट कर रहा हूं, वो ये है कि मान लीजिए अपने पास जो कोण ज्ञात करने का होता है, किसी दीवार घड़ी में बारह जीरो पांच बजे है तो घंटे व मिनट की सुई के मध्य कितने डिग्री का कोण है। देखिएगा ये क्वेश्चन मैंने पिछले टॉपिक में घड़ी के अंदर पिछले भाग के बैक वाले भाग के अंदर बताया था, फिर भी देखिए मैंने वापस से उदाहरण दिया है कि किसी दीवार घड़ी के अंदर बारह बजकर पांच मिनट के कोण दिखाई दे रहा है, तो हमें कोण ज्ञात करना है कि घंटे व मिनट के बीच में कितने डिग्री का कोण है। तो सामान्य देखिए दीवार घड़ी सभी के दिमाग में होनी चाहिए। घड़ी आपने देख रखी है, घड़ी किस प्रकार से होती है, कि घड़ी हमारी इस प्रकार से होती है। घड़ी का ये पॉइंट होता है, घड़ी में देखिए ये पॉइंट होता है यहाँ इस टाइप से, इस टाइप से, यहाँ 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 यहाँ, यहाँ बारह होता है, यहाँ तीन होता है, यहाँ छह होता है, यहाँ नौ होता है। देखिए पर्सन के अकॉर्डिंग कि बारह बजकर पांच मिनट, तो सबसे पहले हम घड़ी में कितने बजाएंगे, बारह। बारह बजने का मतलब घंटे की सुई भी यहीं रहेगी और मिनट की सुई भी यहीं रहेगी, दोनों सुइयां एक ही जगह पर है। अब मिनट की सुई को अपनी जगह पे भेज दे, मिनट की सुई कहाँ जाएगी, बारह बजकर पांच मिनट, तो ये पांच के सीध में आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी। और घंटे की सुई को इस तरह रहने दीजिएगा, घंटे की सुई यही है। अब देखिए इन दोनों सुइयों के बीच में कितने मिनट का गैप है, इन दोनों सुइयों के बीच में कितने मिनट का गैप है। तो हम सामान्य देखेंगे, यहाँ थी, यहाँ से यहाँ तक तो पांच मिनट का गैप है। तो एक मिनट में छह डिग्री का कोण बनता है तो पांच मिनट में कितना बनेगा, तीस डिग्री का। यदि ये कंडीशन रहेगी तो कोण कितने रहेगा, तीस डिग्री का। अब देखिए अपन को क्या नोट करना है कि मिनट की सुई बारह के सीध में थी और कुछ समय बाद वो आपके पांच पे आ गई है, तो घंटे की सुई क्या यहीं रहेगी? नहीं, वो कुछ आगे आ जाएगी, यहां आ गई। मान लीजिए वो यहां थी और यहां से यहां तक पहुंचने में उसे कितना समय लगा। देखिए घंटे की सुई बारह के सीध में थी, जब मिनट की सुई पांच पे पहुंची तो घंटे की सुई अपनी जगह छोड़ेगी, तो वो यहां से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुंचने में कितना समय लगा। तो सामान्य बात है कि भाई ये घंटे की सुई ने जितनी जगह चेंज की है वो पांच मिनट में की है, तो कितना समय लगा हमारा, पांच मिनट। पांच मिनट लगा। तो घंटे की सुई एक मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाती है, सीधा है आधा डिग्री का, तो पांच मिनट में कितना बना देगी, इंटू आधा, ढाई डिग्री का। अब देखिए ये ढाई डिग्री का 2.5 का बन गया, तो ये पीछे कितना बचेगा, ये टोटल कोण कितना था, तीस का, तो इसमें से अपन ये घटा देंगे तो 27.5 या 27 सही एक बटा दो डिग्री का। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको यही बात याद रखनी है कि मिनट की सुई एक मिनट में कितना कोण बनाती है, छह डिग्री का, और घंटे की सुई एक मिनट में कितना कोण बनाती है, आधा डिग्री का। बस ये दो पॉइंट याद रखोगे तो आपके ये कोण आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। वैसे ये कोण ज्ञात करना मैंने पिछले वीडियो के अंदर पूरा डिटेल से बताया गया था। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन अपने आता है वो इस टाइप से रहता है, वो ये रहेगा, घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब। बहुत इंपॉर्टेंट है घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब, जिसका एक क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता है, कई बार ये पूछा गया है। दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए सामान्य दर्पण के बारे में हम क्या जानते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ आर लिखा हुआ है, दर्पण है, यहाँ इस टाइप से आ जाएगा तो ये ऐसे हो जाएगा, अर्थात बायां भाग दायां बन जाता है और दायां भाग बायां बन जाता है। ये देखिएगा घड़ी के अंदर दर्पण में क्या होता है, बायां भाग दायां बन जाता है, दायां भाग बायां बन जाता है। मान लीजिए अपने ये आर है तो आर इस प्रकार से हो जाएगा। लेकिन अब अपन को इसको ज्ञात करने के लिए, दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए मैं आपको एक विशेष ट्रिक फॉर्मूला बता रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये देखिए घड़ी ये होती है हमारी, सभी को पता है, बारह तीन छह नौ एक दो चार पांच सात आठ दस ग्यारह एंड बारह। तो घड़ी को दो भागों में बांट लेते, एक तो ग्यारह से एक बजे के बीच में और दूसरा एक से ग्यारह बजे के बीच। घड़ी को दो भागों में बांट दिया गया। अब देखिएगा दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए नियम, यदि समय यदि समय एक बजे से ग्यारह बजे के मध्य है तो दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए दिए गए समय को ग्यारह साठ में से घटाते हैं। देखिएगा, यदि समय एक बजे से ग्यारह बजे के मध्य है और हमें उसका दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करना है तो हम ग्यारह साठ में से घटाते हैं। ये नियम याद रखना, पहला नियम। और दूसरा नियम वो ये रहता है, दूसरा नियम ये है, यदि समय ग्यारह बजे से एक बजे के मध्य है तो हम तेईस साठ में से घटाते हैं। ये दूसरा नियम है। यदि समय ग्यारह बजे से एक बजे के बीच में आ रहा है तो हम तेईस साठ में से घटाते हैं, और यदि समय हमारा एक से ग्यारह बजे के बीच में आता है तो हम ग्यारह साठ में से घटाते हैं। देखिए इसका उदाहरण, यदि किसी दीवार घड़ी में तीन चालीस बजे है, उसे दर्पण में देखने पर क्या समय दिखाई देगा? यदि किसी दीवार घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय है और उसको हम दर्पण में देखते हैं तो क्या समय दिखाई देगा? तो देखिए तीन चालीस किसके बीच में आएगा, यहां से लेते हैं एक से ग्यारह के बीच में, और एक से ग्यारह बजे के बीच में है तो हम उसको किस में से घटाते हैं, ग्यारह साठ में से घटाते हैं। अर्थात दर्पण में समय हो जाएगा, मिरर के अंदर दर्पण समय हो जाएगा, इसका दर्पण प्रतिबिंब हो जाएगा ग्यारह साठ में से तीन चालीस घटा देंगे, अर्थात ये रहेगा, इसको घटाएंगे तो बीस आ जाएगा और इसको घटाएंगे तो आठ, आठ बजकर बीस मिनट का समय दिखाई देगा। इस प्रकार से हम दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कर सकते हैं। इसका एक उदाहरण और देख लीजिएगा, वो इस टाइप से, यदि किसी दीवार घड़ी में ग्यारह अट्ठावन बजे हैं, उसे दर्पण में देखने पर क्या समय दिखाई देगा? ये देखिएगा क्वेश्चन, किसी दीवार घड़ी में ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट का समय है, उसे दर्पण में देखने पर क्या समय दिखाई देगा? तो देखिए इसमें कौन सा नियम लग रहा है, दूसरा वाला, ग्यारह से एक बजे के बीच में है, अर्थात ग्यारह से एक बजे के बीच में होता है तो हम किसमें से घटाते हैं, तेईस साठ में से, अर्थात दर्पण प्रतिबिंब हो जाएगा यहाँ पर Mirror Image दर्पण प्रतिबिंब किसमें से घटाएंगे, तेईस साठ में से, तेईस साठ में से ग्यारह अट्ठावन हम घटा देंगे तो ये मिनट है, यहाँ घटाएंगे जीरो दो और यहाँ पर ये रहेगा, यहाँ रहेगा दो और एक, बारह बजकर दो मिनट का समय दिखाई देगा।
देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों कंडीशन याद रखना। एक से ग्यारह बजे के बीच में, ग्यारह साठ में से ग्यारह से एक बजे के बीच में तेईस साठ में से आपको घटाना है। इस प्रकार से हम दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कर सकते हैं। अब इसमें विशेष ध्यान रखना कि यदि दर्पण के अंदर समय दिया हो ना, हमें सही समय ज्ञात करना है तो भी यही नियम लगेगा कि किसी घड़ी को दर्पण में देखने पर, मतलब मान लीजिए ग्यारह अट्ठावन दिखाई दे रहा है तो घड़ी का सही समय क्या है, तो भी हम तेईस साठ में से ही घटाएंगे। अर्थात सही समय ज्ञात करना दर्पण में से तो भी यही नियम रहेगा, और सही समय का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करना है तो भी यही नियम रहेगा। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है जल प्रतिबिंब, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका आता है जल प्रतिबिंब, वाटर इमेज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है घड़ी का। तो अपन कैसे करते हैं, तो देखिए घड़ी के सामान्य जल के अंदर, सॉरी दर्पण के अंदर क्या था, दर्पण में दायां बायां बन जाता है और बायां दायां बन जाता है, जो अभी हमने देखा है। लेकिन जल की बात करते हैं तो जल में क्या होता है, ऊपर का भाग नीचे और नीचे का भाग ऊपर आ जाता है। ये होता है जल के अंदर। जल में क्या होता है कि जल प्रतिबिंब में हम सामान्य देखने पर नीचे का भाग ऊपर रहता है और ऊपर का भाग नीचे रहता है। अब देखिए जैसे अपन उदाहरण लेते हैं, ये आर ए एम, तो इसका दर्पण होगा तो ऐसे होगा, तो ये हो जाएगा एम ए आर, बायां भाग दायां, दायां भाग बायां, ये है दर्पण। लेकिन अपन जल की बात करते हैं, जल में ऐसे रहेगा ये जल, तो जल में क्या होता है, ऊपर का भाग नीचे, नीचे का भाग ऊपर, लेकिन दायां बायां नहीं बदलता है। कैसे कि ये आर ऐसे हो जाएगा, आर ए ऐसे हो जाएगा, एम ऐसे हो जाएगा, ये हो गया, ये रहेगा जल का प्रतिबिंब और ये दर्पण प्रतिबिंब। अब दर्पण को कई बार दो बार लिखा जाता है, एक तो दर्पण सामने रखा जाता है, एक दर्पण क्षितिज में रखा जाता है। क्षितिज का मतलब ये होता है, क्षितिज जहां भी आ जाता है कि दर्पण को क्षितिज में रखा जाता है तो वहां आपको दर्पण क्षितिज की बात करता है तो हमें जल प्रतिबिंब ज्ञात करना है। दर्पण क्षितिज में रखा जाता है, जैसे मान लो ये पेन है, दर्पण यहां रखा गया तो इसका क्षितिज माना जाएगा, उसमें जल का नियम लेना आपको। देखिएगा जल के अंदर दायां भाग बायां, सॉरी जल के अंदर ऊपर का भाग नीचे, नीचे का भाग ऊपर। अब इसके लिए एक विशेष ट्रिक है, वो याद रखिएगा, वो ये रहता है, यदि जल प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए घड़ी के समय को सत्रह नब्बे या अठारह तीस में से घटाते हैं। देखिएगा, घड़ी का जल प्रतिबिंब ज्ञात करने के लिए हम सत्रह नब्बे या अठारह तीस में से घटाते हैं। सबसे बढ़िया नियम यह है। इसके अलावा यदि आपको नियम याद नहीं रहता है तो घड़ी के अंदर एक बेस पॉइंट होता है, घड़ी अपन ये मानते हैं यहाँ इस टाइप से, यहाँ तीन रहता है, या नौ रहता है, यहाँ छह रहता है, यहाँ बारह रहता है। अब इसको बेस लाइन मानेंगे हम आधार, ये पैरेलल। अब यहाँ एक दो तीन चार, तो चार पांच छह छह सात आठ दस ग्यारह। अब मान लीजिए यहाँ पर दर्पण के जल के लिए अपन क्या करेंगे, ये देखिए लॉजिकल है, नियम ये है, ये लॉजिकल है कि मान लीजिए सुई बारह के सीध में थी तो ऊपर का भाग नीचे, मतलब वो सीधी सीधी छह के सीध में आ जाएगी। या मान लीजिए वो एक के सीध में थी यहाँ सुई, तो यहाँ जितनी इससे जितनी दूरी पर है उतनी दूरी पर वापस यहाँ आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी। या मान लीजिए इधर कहीं भी मान लो सुई यहाँ है, यहाँ, तो जितनी ऊपर है उतनी वापस नीचे आ जाएगी। मतलब इस नौ और तीन की लाइन से सुई जितनी ऊपर है उतनी नीचे आ जाएगी, या जितनी नीचे है उतनी ऊपर चली जाएगी। ऐसे भी आप याद कर सकते हो। देखिए इसका उदाहरण कैसे अपन लेते हैं। उदाहरण ऐसे, किसी दीवार घड़ी में, किसी दीवार घड़ी में सात दस बजे है, उसे जल में देखने पर क्या समय दिखाई देगा। किसी दीवार घड़ी में सात बजकर दस मिनट का समय है, उसे हमें जल में देखने पर या क्या समय दिखाई देगा, अर्थात उसका जल प्रतिबिंब वाटर इमेज क्या होगा। तो देखिएगा, पहले तो अपन नियम लगा देते हैं सात बजकर दस मिनट, तो अपन किसमें से घटाएंगे, देखिए सत्रह नब्बे या अठारह तीस, दोनों में से किसी में से घटाओ एक ही बात है। देखिए सत्रह अठारह तीस में से घटाते हैं, अठारह तीस में से हम घटाते हैं कितने, सात दस, तो क्या आ जाएगा हमारा, यहाँ घटाएंगे तो बीस और यहाँ कितना आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह बजकर बीस मिनट का समय दिखाई देगा। अब अब देखिएगा इसको अपन इससे करते हैं घड़ी के फॉर्मेट से, तो घड़ी देखिए ऐसे होती, ये हमारा आधार पॉइंट होगा, जहां नौ रहेगा यहाँ तीन रहेगा, यहाँ बारह या बारह रहेगा या छह रहेगा। ये डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, आप नियम याद रखोगे तो इस टाइप से। अब देखिए इसने कहा सात बजकर दस मिनट, तो देखिए छह और सात बजने का मतलब मिनट की घंटे की सुई यहाँ इस चीज में रहेगी और दस मिनट मतलब मिनट की सुई यहाँ रहेगी। सात बज के दस मिनट का ये समय दिखाई देगा। अब देखिए ये जितना नीचे है उतना ही ऊपर चला जाएगा, तो इस लाइन के पास है तो ये यहाँ आ जाएगा, यहाँ ग्यारह के, और ये जितना यहाँ ऊपर है उतना ही नीचे यहाँ आ जाएगा, अर्थात क्या होगा ग्यारह बजकर बीस मिनट। ये हमारा ये जितनी यहाँ नीचे आ गई और ये इतनी है इतनी ऊपर चली गई, अर्थात ग्यारह बजकर बीस मिनट। या तो आप इस टाइप से ले सकते हो या इस टाइप से ले सकते हो। इसके अलावा आप देखिए जैसे एक विशेष उदाहरण होता है कि वो देख लीजिए, जैसे ये इस टाइप से किसी दीवार घड़ी में, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जिसको आप याद रखिएगा, बहुत जरूरी। किसी दीवार घड़ी में दो चालीस बजे है, उसे दर्पण सॉरी उसे जल में देखने पर क्या समय दिखाई देगा। देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। किसी दीवार घड़ी में दो बजकर चालीस मिनट का समय है, उसे हम जल में देखेंगे तो हमें क्या समय दिखाई देगा। तो वही कंडीशन आप नियम लगा दीजिएगा, अठारह तीस में से घटा सकते हैं या सत्रह नब्बे में से भी घटा सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, दोनों एक ही चीज है कि देखो यहाँ चालीस मिनट है तो तीस में से घटेगी नहीं, तो हम यहाँ से कैरी आउट कर सकते हैं। जैसे इसमें से घटाएंगे दो चालीस, अब देखो तीस मिनट है, ये चालीस मिनट है, इसमें से घटेगा नहीं, तो यहां से अपन कैरी करेंगे, यहां से लेंगे तो ये घंटा है तो एक घंटा जाएगा, एक घंटे का मतलब मिनट में जाएगा कितना होगा साठ मिनट, तो ये टोटल मिनट कितनी हो गई यहाँ पर नब्बे, और यहाँ पर घंटा क्या रहेगा सत्रह, तो ये हो गया सत्रह नब्बे। अब नब्बे में चालीस जाएंगे कितने रहेंगे पचास, और सत्रह में से दो जाएंगे कितने रहेंगे पंद्रह।
तीन पंद्रह बजकर पचास मिनट। अब पंद्रह बजकर पचास मिनट है तो पंद्रह अपने डिजिटल दीवार घड़ी में बजता नहीं है तो कितना माना जाएगा? सत्रह में से दो जाएंगे, पंद्रह रह जाएंगे, तो इसको अपन मानेंगे तीन बजकर पचास मिनट। और इसमें से घटाओ, जैसे इस पे ये सेम कंडीशन है दो चालीस, तो क्या रहेगा? नब्बे में चालीस जाएंगे पचास और ये रहेंगे पंद्रह, पंद्रह तीस मतलब तीन बजकर पचास मिनट। अब हम घड़ी में देख के करते हैं तो भी सेम कंडीशन, ये देखिए अब एक यहाँ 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 इस घड़ी का ये स्ट्रक्चर होता है। अब इसने कहा ती दो बजकर चालीस मिनट, अर्थात घंटे की सुई यहाँ होगी और मिनट की सुई यहाँ होगी। अब ये जहां है उतनी ऊपर चली जाएगी, मिनट की सुई यहां से यहाँ आ जाएगी इसके पास, और घंटे की सुई यहाँ से इतनी नीचे आ जाएगी, यहाँ आ जाएगी, इस बेस लाइन से यहाँ आ जाएगी, अर्थात ये कितना हो जाएगा? तीन बजकर पचास मिनट। इस टाइप से अपन दर्पण और जल प्रतिबिंब ज्ञात कर सकते हैं। अपने वाई ग्रुप में बहुत इंपॉर्टेंट है जल प्रतिबिंब ज्ञात करने का या दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करने का, ये क्वेश्चन एग्जाम में रहता है। दोनों याद रखिएगा, जल में क्या नियम है और दर्पण में क्या नियम है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए बहुत शॉर्टकट नियम है ये, जैसे आपके लिए बहुत इजी और आसान रहता है, इससे भी आसान। जैसे मान लीजिए कि मैंने आपके ये आर ए एम लिखा था, देखिए जैसे ये आर ए एम, ये आपको दिखाई दे रहा है आर ए एम, ठीक है। अब इसको देखिए, इसको आप जैसे भी कोई डायग्राम हो या घड़ी का टाइम हो वगैरह कुछ भी हो, एक पेज पे लिखा पेन से और इसको ऐसे उल्टा करके देख लेना। जैसे ही ऐसे आप देखोगे जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगी ये आपका दर्पण प्रतिबिंब है, और इसी का जल निकालना है। जैसे अपने ही लिख दिया, अब इसका जल निकालना है तो पहले इसको उल्टा कर दो ऐसे। अब इसको देख लीजिए, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगी वो इसका जल प्रतिबिंब है। इस प्रकार से बहुत इजी आप नियम भूल जाते हो, आपको नियम याद नहीं रहते हैं। जैसे अपना उदाहरण यही देखिए कि घड़ी के अंदर आप सीधा देखिए कि कितना दो बजकर चालीस, घड़ी का डायग्राम बनाया फटाफट इस टाइप से अपने घड़ी का कॉपी कर पेज के अंदर, ये मैं आपका डायग्राम बना रहा हूं सामान्य इस टाइप से। घड़ी में इसने क्या टाइम दिया है, बहुत आसान है ये डायग्राम, घड़ी को सभी को पता है। इसने कहा है दो बजकर चालीस मिनट, तो अर्थात दो बजकर चालीस मिनट का घड़ी में इस प्रकार से होगा।
ये आपके मिनट की सुई है और ये घंटे की सुई। देखिए दो बजकर चालीस मिनट घड़ी में ऐसे दिखाई देगा। देखिए ये घंटे वाली सुई है और ये मिनट वाली सुई है। अब इसको आप इस टाइप से देखोगे जस्ट ऐसे, तो ये तो है दर्पण प्रतिबिंब, तो आपको क्या दिखाई दे देगा कि भाई दो चालीस का आप इधर से देखोगे तो आपको कितना दिखाई दे रहा है इंद्र जी, नौ बजकर बीस मिनट। और इसका यदि आपको जल देखना है, यदि जल का देखना है तो पहले इसको उल्टा कर दीजिए। अब आप देखिए आपको इसमें कितना टाइम दिखाई दे रहा है, बताइए इंद्र जी कितना दिखाई दे रहा है आपको? आराम से देखो इसके अंदर, घड़ी के अंदर तीन चालीस या तीन पचास, ठीक है ना, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। तो आप इस प्रकार से भी देख सकते हो। ये आपके लिए बहुत ट्रिक से भी ज्यादा, यदि आपके घड़ी के जो फॉर्मूले थे दर्पण के एक से ग्यारह बारह, ग्यारह चालीस और बारह तेईस साठ, और या फिर जल का था अठारह तीस और सत्रह नब्बे, इन दोनों को भूल जाते हो तो आप दोनों नियम वापस रिपीट कर रहा हूं, यदि इसको ऐसे देखोगे तो ये दर्पण मिलेगा और इसको ऐसे करके ऐसे देखोगे तो वो आपके जल दिखेगा। इस प्रकार से ये दर्पण प्रतिबिंब और जल प्रतिबिंब घड़ी के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने वाई ग्रुप में इसका एक क्वेश्चन आता है, देखिएगा। और इसका नेक्स्ट पार्ट जो मतलब अतिव्यापन होना, एक ही दिशा में सुइयों का होना या घड़ी के विविध क्वेश्चन होते हैं, वो आपके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताया जाएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐप का लिंक अपने दोस्तों के साथ बताइए। धन्यवाद।